हेलो दोस्तों, आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम एयर कंडीशनिंग प्रणाली की वर्किंग के बारे में जानते हैं। इस वीडियो के अंत में हम एक एनिमेशन के जरिए भी इसकी वर्किंग को आसानी से समझेंगे। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। एयर कंडीशनिंग एक ऐसी प्रणाली है जिसका उपयोग इंडोर स्थान के तापमान, आर्द्रता और वेंटिलेशन को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। ऐसी प्रणाली के कई घटक हैं जो इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए मिलकर काम करते हैं। एक कंप्रेसर। कंप्रेसर AC सिस्टम का मुख्य घटक है। यह रेफ्रिजरेंट गैस को संपीड़ित करता है और इसके तापमान और दबाव को बढ़ाता है, जिससे यह सिस्टम के माध्यम से आगे बढ़ सकता है। दो कंडेंसर। कंडेंसर एक हीट एक्सचेंजर है जो उच्च दबाव, उच्च तापमान रेफ्रिजरेंट गैस को तरल में ठंडा और संघनित करता है। तीन इवेपोरेटर। इवेपोरेटर भी एक हीट एक्सचेंजर है जो इंडोर हवा से गर्मी को अवशोषित करता है और इसे रेफ्रिजरेंट में स्थानांतरित करता है, जो गैस में वाष्पित हो जाता है। चार रेफ्रिजरेंट। रेफ्रिजरेंट एक रसायन है जो AC सिस्टम के माध्यम से चक्र के रूप में गर्मी को अवशोषित और रिलीज करता है। पाँच विस्तार वाल्व। विस्तार वाल्व बाष्पीकरणकर्ता में शीतलक के प्रवाह को नियंत्रित करता है, इसके दबाव और तापमान को कम करता है। छह एयर फिल्टर। एयर फिल्टर ठंडा होने और प्रसारित होने से पहले इंडोर हवा से धूल, गंदगी और अन्य कणों को हटा देता है। जब आप AC चालू करते हैं तो कंप्रेसर रेफ्रिजरेंट गैस को कंप्रेस करना शुरू कर देता है, जो गर्म और उच्च दबाव वाली हो जाती है। गर्म रेफ्रिजरेंट गैस को तब कंडेंसर में भेजा जाता है, जहां इसे ठंडा करके एक तरल में संघनित किया जाता है। तरल रेफ्रिजरेंट तब बाष्पीकरणकर्ता में प्रवाहित होता है, जहां यह विस्तारित होता है और गैस में वाष्पित हो जाता है। इस प्रक्रिया में इंडोर वायु से गर्मी को अवशोषित करता है। फिर ठंडी हवा को एयर हैंडलर के माध्यम से कमरे में वापस परिचालित किया जाता है, जिसमें एयर फिल्टर, पंखा और अन्य घटक होते हैं। इसके कार्य विधि को आप एक वीडियो के जरिए सरलता से समझ सकते हैं।
AC सिस्टम में थर्मोस्टेट भी होता है, जो इंडोर तापमान को महसूस करता है और वांछित तापमान को बनाए रखने के लिए AC को चालू या बंद करने के लिए संकेत देता है। इसके अतिरिक्त कई AC सिस्टम में उपयोगकर्ता को अधिक नियंत्रण और आराम प्रदान करने के लिए टाइमर, वायु दिशा नियंत्रण और वायु गुणवत्ता सेंसर जैसी विशेषताएँ होती हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको एयर कंडीशनिंग प्रणाली की वर्किंग के बारे में ये जानकारी अच्छी लगी होगी। आगे इस तरह के ज्ञानवर्धक वीडियो को देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।